नमस्कार मैं अजय कुमार सट्टेबाजी को लेकर के भारत में पागलपन का वह अस्तर दिख रहा है कि भारत सट्टेबाजों का देश लग रहा है भारत सट्टेबाज प्रधान देश बनता जा रहा है फ्यूचर एंड आप्सन ट्रेट की दुनिया में option derivative में जो एक तुरह से कह लिजिए तो 60 बाजी ही होती है इस छित्र में पूरी दुनिया भर में सबसे ज़्यादा धन्दा भारत में किया जा रहा है ऐसा क्यूं हो रहा है इसके कई सारे जवाब हो सकते हैं मगर एक जवाब जो सबको साब साब दिख सकता है वह यह है कि भारत में सबसे ज़्यादा अमीरी का सपना बेचा जाता है यह सपना लोगों के बीच इसलिए भी बिख पाता है क्योंकि भारत में गरीबी बहुत ज़्यादा है भारत की 90% अबादी हर दिन हर छण पैसे की चिंता में मरी जाती है सोचती है कि जितना वह कमाती है उससे ज़्यादा कहीं से भी कुछ पैसे का इंतिजाम हो जाता तो उसकी जिन्दगी थोड़ी आसान हो जाती इसके साथ मुख्यधारा की सारी बहसों से निकलने वाली प्रिणा यही है कि अगर आप अमीर नहीं है तो आपकी जिन्दगी का कोई अर्थ नहीं है अगर आपके पास आलिसान बंगला नहीं है महंगी गारी नहीं है और महंगी आपके सौक नहीं है तो मामला बहुत गरबड है मुख्यधारा की बहसों में उन लोगों और विचारों की बहुत ही जादा कमी है जो सब के लिए गरिमापूर्ण जीवन जीने की बात करते हैं जो नयतित्ता और अनयतित्ता की वकालत करते हैं जो एक ऐसी जीवन सैली की वकालत करते हैं, जो दूसरे के हक मारने पर नाटिकी हुई हूँ, मुख्यधारा की बहसों में इन सब को बाहर निकाल दिया गया है, मुख्यधारा की बहसों में किवल एक ही चीच परचलित है, कि किसी भी तरह से बस पैसा कमाना है, पैसा कमाना उ बिरोजगारी बढ़ती जा रही है नौकरी है भी तो नौकरी में सोचन बहुत जादा है महंताने के नाम पर महीने में जो सैलरी मिलती है वो जीवन की जरूरतों और चाहतों के मकाबले रत्ती बराबर भी नहीं होती है ऐसे में जिनकी जेब में थोड़ा सा पैसा आता है और जिनके दिमाग पर मुख्यधारा की बहस हावी हो चुकी होती है उन्हें एक ही चीट समझ में आती है कि अच्छा खासा पैसे के जोगार किसी तरह से करना है चाहतों कि इसी रास्ते पर इस तरह के लोगों की मुलाकात फ्यूचर एंड आपसन ट्रेडिंग से होती है लोगों के हाथ में एक मुबाइल है बैंक में थोड़ा सा पैसा है मुबाइल में डेटा है और एक एप डाउनलोड करना है और उसके बाद पैसे कमाने की राह पर आगे निकल पढ़ना है अगर आप महीने में 30,000 रुपए कमा लेते हैं तो आप में से कई लोग ऐसे लोगों को जानते होंगे जिद दिन भर अपने मुबाइल की स्क्रीन पर फ्यूचर एंड आपसन ट्रेडिंग की दुनिया में खुद को डुबो कर रखते हैं उन सबकी चाहतों के किंद्र में यही है कि आसानी से बहुत ज़्यादा पैसा कमा लेना है पिटे किया हुआ इंजिनियर अपनी घटिया सी नौकरी छोड़ करके फ्यूचर एंड आपसन की ट्रेडिंग में लगा हुआ है स्टॉक मार्केट में लगा हुआ है सरकारी दफतर में काम करने वाला करमचारी सरकार और जंता का काम छोड़ करके फ्यूचर एंड आपसन की ट्रेडिंग में लगा हुआ है लाइफ इंसुरेंस का काम करने वाला एजेंट इस चाहत में डूबा हुआ है कि कैसे वह future and option trading का बातसा बन जाए सोशल मिडिया पर इन सब को influence करने के लिए fin influencer की फॉज मौजूद है जो यह बताती है कि कैसे trading करके कैसे करोडों कमाया जाए stock market से कैसे लखपती और करोडपती बना जाए सेबी की report बताती है कि future and option trade में trade करने वालों के बीच में 75% लगातार नुकसान सहते रहते हैं मगर उसके बावजूद भी trading करते रहते हैं जब पैसा डूबता है उसके बाद भी trading जारी रहती है मतलब यहाँ वही भावना काम कर रही है जिसके तहत लोगों को यह सिखाया जा रहा है कि अपना टाइम कभी तो आएगा लगे रहना है छोड़ना नहीं है इसी पर सेबी ने एक report जारी की है future और option trading पर सेबी ने एक report जारी की है report का नाम है analysis of profit and loss in the equity derivative segment financial year 2022 से ले करके financial year 2024 यानि तीन साल की report यह report बताती है कि financial year 2024 में future and option trading segment में जितने individual trader थे उनमें से तकरीबन 91 परतीसत को loss सहना पड़ा है उनका पैसा डूब गिया है उनको नुकसान उठाना पड़ा है मतलब हर 10 में से 9 ने नुकसान उठाया है थोड़ा और खुल कर कहा जाए तो 73 लाख लोगों ने रहा है बताईए यह उस छित्र का हाल है जिस छित्र के जरिये पैसा कमाने का ख्वाब पूरे भारत में बेचा जा रहा है सेवी की इसी report के आंकडे बताते हैं कि future and option trade की दुनिया में trade करने वालों के बीच में 75% trader की annual income 5 लाख रुपया इससे कम है यानि इससे ज़्यादा नुकसान small investor को हो रहा है सबसे ज़्यादा जिनके पास कमाई कम है बचत कम है उनका पैसा डूब रहा है मामले को थोड़ा ढंक से समझने के लिए future and option trading को समझ लेते हैं सारी तकनीकी बातों को हटा करके मोटे तोर पर कहा जाए तो बात यह है कि जून 2020 में national stock exchange ने derivative में trade करने का concept launch किया जैसा कि derivative सब्द से ही पता चलता है कि derivative का मतलब वह है जिसे किसी से derive किया गया हो हिंदी में इसे व्यूत्पन कहा जाता है जैसे लकडी अगर एक asset है तो इसका derivative कुर्सी हो सकता है बेंच हो सकता है दरवाजा हो सकता है finance की दुनिया में कहा जाए तो derivative दो या दो से ज़्यादा लोगों के बीच किया गया एक ऐसा financial contract होता है जिसकी value किसी underline financial estate पर depend करती है उधारन के साथ समझा जाये तो बात यह है कि मान लेजे कि एक company है जिसका नाम है Ramua Books Limited इस company का एक share 100 रुपेका है इसके derivative instrument में दो तरह से trade हो सकता है या तो stock option के सहारे या future stock के सहारे stock option के सहारे trading करने वाले कुछ कीमत देकर या एक तरह से कह लेजे तो कुछ premium देकर के एक निया तवधी के बाद किसी share को पहले सही निर्धारित कीमत पर खरीदने और नहीं खरीदने के विकल्प यानि option का contact करते हैं इसका मतलब यह बनता है कि अगर Ramua Books Limited की share की वर्तमान में कीमत 100 रुपे है और यह अनिमान लगाया जाता है कि अगले एक महीने में इसके कीमत 200 रुपे या 200 रुपे से ज़्यादा हो जाएगी तो option trading करने वाला विक्ति उनसे जिनके पास Ramua Books Limited के share है उनसे यह contact कर सकता है कि एक महीने के बाद वह उनके share को 120 रुपे में खरीद लेगा या जादा रखम भी हो सकता है इसके बदले में वह premium के तोर पर करार करते समय ही 20 रुपे दे रहा है ऐसे में जिसके पास Ramua Books Limited का share होगा उसे बिना कुछ किये मुफ्त में ही 20 रुपे मिल जाएंगे हविस्से में एक महीने के बाद अगर share की कीमत बढ़ती है तब तो option trade करने वाला share खरीद लेगा अगर share की कीमत नहीं बढ़ती है तो नहीं खरीदेगा और जिसके साथ उसने contract किया है उसके पास 20 रुपे पहले से ही मौजूद है उसे इस हालत में भी मुनाफ़ा होगा अगर एक महीने के बाद रमवा बुक्स लिम्टेट के एक share की कीमत बढ़कर के 200 रुपे हो जाती है तो option trade करने वाले को 80 रुपे का margin मिलेगा चुकि उसका 20 रुपे का option के करार पर खर्चा किया जा चुका है इसलिए भविस्य में option trade करने वाले को अगर कीमत बढ़ती है तो 60 रुपे का मुनाफ़ा होगा इसी तरह से भविस्य में share की कीमत कम होने का अनुमान लगा कर भी option trading की जाती अब इसका उल्टा भी हो सकता है इसी तरह से भविस्य में CR की कीमत कम होने का अनुमान लगा कर भी option trading की जा सकती है future stock में किसी तरह का option का contract नहीं किया जाता है बलकि एक निर्धारित कीमत पर पूरा का पूरा stock पहले ही खरीद लिया जाता है और जब पूरा का पूरा stock खरीदा जाएगा तो बहुत ही जादा भुगतान करना पड़ेगा और भविस्य में अगर कीमत नहीं बढ़ेगी नहीं घटेगी तो पूरा पैसा डूब जाएगा इसलिए future stock में धंदा बहुत कम होता है जादा धंदा option stock में होता है अब जैसा कि उधारन से असपष्ट है कि पैसा कमाने का सारा तामझाम इस बुनियात पटिका है कि जब investment करने वाले इस बात को पकड़ पाएं कि कब CR की कीमत बढ़ेगी और कब CR की कीमत घटेगी मगर अगर कृत्रिम तरीके से artificial तरीके से जगार बिठा करके किसी company की CR की कीमतों को बढ़ा दिया जाए और घटा दिया जाए तो ज़्यादतर invest करने वालों को नुकसान सहना पड़ेगा जिसने जगार लगा करके CR की कीमतों को बढ़ाया और घटाया है केवल उसी को फायदा पहुँचगा क्योंकि उसी के पार्ट केवल सूचना होगी जैसे कि सोशल मेडिया पर YouTube, Facebook, Twitter, Telegram जैसे तमाम प्लेटफॉर्म पर ऐसे तमाम लोग बैठे हुए हैं जो फिन इंफ्लूएंसर कहलाते हैं जो यह सुझाओ देते हैं कि अमुक डेरिवेटिव में पैसा लगाईए आप लखपती हो जाएंगे, करोडपती हो जाएंगे जिनके बहुत ही जादा follower हैं जैसे कि मान लेजे कोई hero हो, कोई heroine हो, कभी वो दबे अंदाज में किसी stock का प्रचार कर देते हैं लोग उसके पीछे भाग पड़ते हैं, इसमें actor और सदवार्सी का एक मामला भी बना है बिजनेश टीवी पर आने वाले anchor दबे अंदाज में प्रचार कर देते हैं, तो लोग उस stock के पीछे भी भाग जाते हैं और बाद में पता चलता है कि लोगों को किसी stock के पीछे भाग कर, उसकी कीमत बढ़ा करके कुछ लोग बहुत ही कमाई कर रहे हैं इस तरह की बहुत ज़्यादा धांदली चलती रहती है, इसमें सबसे ज़्यादा मार स्मॉल इंवेश्टर को सहनी पड़ती है, जिसके पास कोई जानकारी नहीं है, किवले तमन्ना है को उसको पैसा कमाना है सेबी ने Future and Option Trade को लेकर के जो रिपोर्ट जारे की है, उससे निकली कुछ और जानकारी है को थोड़ा ध्यान से सुनी है यह रिपोर्ट बताती है कि Financial Year 2022 से लेकर के Financial Year 2024 के बीच में, यानि तीन साल के बीच में भारत में Future and Option Trade की दुनिया में ट्रेड करने वालों के बीच में 93 प्रतिश्वत ट्रीडर ने 1.8 लाग करोड रुपए का नुकसान सहा है, मतलब 93 प्रतिश्वत ट्रेडर का 1.8 लाग रुपया पैसा डुबा है तब 3.5% नुकसान सहने वालों की संख्या करीब 4 लाख के आसपास बनती है अगर average निकाला जाए तो इन में से हर एक व्यक्ति का 3 साल में तकरीबन 28 लाख रुपए डुपा है किवल 1% टेडर को 1 लाख या उससे जादा का फायदा हुआ है future and option trade की दुनिया में trade करने वालों के बीच में 75% टेडर की annual income पाँच लाख रुपए या इससे कम है और 30 साल से कम उमर के trade करने वालों की संख्या financial year 2024 में सारे टेडरों के बीच में 43% है financial year 2023 में या संख्या 31% हुआ करती थी याने की नौजवान इसमें जादा जा रहे हैं तीन साल में 75% टेडर का पैसा लगातार डुबा है और उसके बावजूद भी पैसा डुबाने वाले लोग trade करते रहते हैं भारत के टॉप 30 सहरों से 72% इंडिविज्वल टेडर आते हैं जो future and option trade में trading कर रहे हैं राहूल गांधी ने जब यह report जारी हुआ तो X पर लिखा कि 5 वर्सों में अनियंत्रित, uncontrolled future and option trading 45 गुना बढ़ गई है 90% स्मॉल निवेशकों को 3 साल में 1.8 लाग करोड पैका नुकसान हुआ है उनका पैसा डूब गया है सेवी को उन बिग प्लेयर का नाम का खुलासा करना चाहिए जो छोटे निवेशकों के खर्च पर अपना बहुत बड़ा profit बना रहे हैं आप कहेंगे कि जब 75% ट्रेडर लगातार नुकसान उठा रहे हैं लगातार उनका पैसा डूब रहा है उसके बावजूद भी वो ट्रेडिंग क्यों कर रहे हैं ट्रेडिंग से बाहर क्यों नहीं निकल जाते इस प्रश्न का उत्तर देना कठिन है मगर जो बात समझ में आती है कि भारत में सिक्षा की कमी है उसमें भी financial literacy की बहुत ही जादा कमी है आम लोगों को अर्थवेस्था की बहुत कम जनकारी होती है इसके उपर ट्रेडिंग को ले करके एक ऐसा माहौल बनाया गया है जिसमें आम आदमी को लगता है कि बहुत सारे लोग ट्रेडिंग करके बहुत ही अच्छा खासा पैसा बना रहे हैं एक ही ऑफिस में कई लोग आपसन ट्रेडिंग कर रहे हैं उनमें से जादतर को लॉस हो रहा है मगर उन सबने ऐसा माहौल बनाया है कि अगर आप ट्रेडिंग प्रेटफॉर्म पर नहीं है तो आप बहुत पीछे हैं आप पैसा नहीं बना पा रहे हैं हम लोग पैसा बना रहे हैं अद्रिश्य तोर पर एक तरह का समाजिक दबाव भी काम कर रहा है एक तरह का फाल्सिफिकेशन काम कर रहा है एक उधारन जो मैंने देखा वह यह है कि एक ही दफ्तर में दो करमचारी काम कर रहे है एक करमचारी थोड़ा काबिल है थोड़ा समझदार है एक करमचारी थोड़ा अकुसल छेत्र का दुड़ा हुगा करमचारी है अब जब ऐसी स्थिती बनी है तो SABY को तो चाहिए कि वह सब के सामने रखते जो यह रिपोर्ट आई है हर trading करने वाला व्यक्ति के सबसे उपर जब वो trade करने जाए तो उपर दिखाई दे जिसमें यह पता चले कि future and option trade में 91% लोग को loss हो रहा है तीन सालों में 93% लोगों का पैसा डूबा है कुछ कमाई नहीं हो रही है या तो disclaimer के तौर पर उपर ही लगा देना चाहिए जो पूरा छित्र market दिखाई दे रहा है इसमें तो बहुत ही ज़्यादा regulation करने की बज़ुरत है अंत में चलते चलते इस बात को समझे कि भारत की पूरी अर्थ्यवस्था में ऐसी स्थिती तो बिलकुल नहीं है कि सारे के सारे लोग अच्छी खासी कमाई कर पाएं क्योंकि भारत की जो पूरी अर्थ्यवस्था है वो एक कुछक्र में फसा दे गई है यहाँ पर कमाई कई लोगों का हक मारने के बाद कुछ ही लोग कर पा रहे हैं इसलिए आर्थिक असमानता बढ़ी हुई है वर्ल्ड इनिक्वालिटी की रिपोर्ट बताती है वर्ल्ड इनिक्वालिटी लैब की जो रिपोर्ट है वो बताती है कि एक प्रतिशत अमीरों के पास देश की 40% समपदा है 40% उनके पास वेल्थ है यानि कि 99% लोग 60% वेल्थ के भीतर रह रहे हैं जो 92% informal sector में काम करने वाले लोग हैं उनकी महीने में आमदनी 10,000 रुपै से कम है भारत की प्रतिवेक्ति आमदनी 12,000 से 13,000 रुपै के बीच में जूल रही है यानि कि भारत के लोगों के जेब में बहुत ही कम पैसा है जब पैसा लोगों के जेब में नहीं होगा तो कैसे अर्थवस्था में डिमांड बढ़ेगी और जब डिमांड नहीं बढ़ेगी तब कैसे अर्थवस्था चल सकता है demand का मतलब यह है कि मान लेजे कि एक car बनाने वाली company या मान लेजे कि एक scooter बनाने वाली company है, motorcycle बनाने वाली company एक restaurant है, hotel है या तमाम चीजे है उसका उपभोग, उसके सामान का उपभोग तो तभी हो पाएगा इन सारे सामानों का اور सिवाओं कब भुख तो तब ही हो पाएगा जब लोगों की जेब में पैसा हो और इस्थिती ऐसी है कि भारत की बहुत बड़ी आबादी तकरीबन 90% आबादी के जेब में पैसा ही नहीं है उसका सारा का सारा पैसा बुनियादी जरूरतों पर ही खर्च हो जाता है याने कि अर्थवस् तब ही जाकर कि रोजगार मिलेगा बेरोजगारी दूर होगी गरिमापून जीवन मिलेगा तो कहने का मतलब है कि सौटकर्ट से पैसा कमाना हमेशा यही परिडाम लेकर के आएगा कि सौ प्रतिसत लोगों के बीच 90% तिराने प्रतिसत पंचाने प्रतिसत नुक्सांस इमान होंगे वह मुनाफ़ा कमाएंगे और दोसरे का पैसा लूट कर चले जाएंगे तो सारा फोकस इस बात पर करने की जरूरत है कि किस तरह से भारत की और थ्वस्था तेजगती से आगे बढ़े और सब को गर्मापूंड रोजगार मिल पाए और सब के महंताना सब को ठीक दिए गर लिंक पर जाएं और अपनी राशी चुनें